आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारे पास क्वेश्चन है if integration sin to the power 5x dx is equals to minus cos to the power 5x divide by 5 plus a cos cube x plus b cos x plus c then a plus b is equals to. तो हमारे पास इंटीग्रल I गिवन है integration sin to the power 5x dx और ये वैल्यू हमें गिवन है minus of cos to the power 5x और डिवाइड में है 5 plus a cos cube x और प्लस में है b cos x plus c। ठीक है, तो हमें a प्लस बी जो है उसकी वैल्यू फाइंड करनी है। A प्लस बी हमारे पास कितना आएगा, तो सबसे पहले ये इंटीग्रल हम इवेल्युएट करते हैं। तो इंटीग्रल I गिवन है integration sine to the power five x d x. ठीक है, तो इसको हम लिख देते हैं integration sine to the power four x into sine x d x, यानी कि पावर फाइव जो थी उसको हमने ब्रेक कर दिया पावर फोर और पावर वन में, इस तरीके से। ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास। अब हमें पता है कि साइन पावर फोर एक्स जो है उसको हम क्या लिख सकते हैं, उसको लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का whole square, sine square x का होल स्क्वायर इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अभी भी ये साइन पावर फोर एक्स के इक्वल ही है। ठीक है, तो ये आ गया साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर, और साइन स्क्वायर एक्स को क्या लिख सकते हैं हम, उसको लिख सकते हैं one minus cos square x का होल स्क्वायर। ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि sine square x plus cos square x ये हमेशा वन के इक्वल आता है। तो यहाँ से sine square, sine square x की वैल्यू क्या बनेगी, साइन स्क्वायर एक्स आएगा हमारे पास यहाँ से one minus cos square x के इक्वल। तो यहाँ पे हम पुट कर देंगे one minus cos square x, तो ये आ गया हमारे पास। तो अब इंटीग्रल क्या बन चुका है, वो है integration one minus cos square x का होल स्क्वायर और इंटू में है साइन एक्स डी एक्स, इस तरीके से आ गया। ठीक है, तो अब अगर हम कॉस एक्स को टी मान लेते हैं, कॉस एक्स को अगर हम टी माने तो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करने पर क्या आएगा, ये आएगा minus sine x d x is equals to d t, क्योंकि कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा माइनस साइन एक्स और एक्स के लिए लिखेंगे हम डी एक्स, और वैसे डी टी का डिफ्रेंशिएशन होगा, टी का डिफ्रेंशिएशन होगा डी टी। तो ये आ गया हमारे पास। अब यहाँ पे साइन एक्स डी एक्स लिखा हुआ है, तो साइन एक्स डी एक्स किसके इक्वल आ गया, साइन एक्स डी एक्स आ गया माइनस डी टी के इक्वल इस इक्वेशन से। तो यहाँ पे हम साइन एक्स डी एक्स की जगह पे माइनस डी टी पुट कर देंगे और कॉस एक्स की जगह पे हम टी पुट करेंगे, तो हमारे पास इंटीग्रल बन गया अब integral I is equals to one minus t square का होल स्क्वायर और डी टी की जगह, अब इसकी जगह पे माइनस डी टी लिखेंगे तो माइनस को तो हम बाहर ले लेते हैं और यहाँ पे आ गया डी टी। ठीक है, तो ये बन गया माइनस ऑफ, अब इसको ओपन करते हैं तो ये बनेगा t to the power four plus one minus two t square और साथ में आएगा डी टी। ठीक है, तो अब इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, ये आएगा माइनस, फिर टी पावर फोर का इंटीग्रेशन आएगा हमारे पास t to the power five divide by five, फिर वन का इंटीग्रेशन क्या होगा, वन का इंटीग्रेशन होगा टी और माइनस टू टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन बनेगा हमारे पास minus two t cube by three.
और यहाँ पे आ जाएगा प्लस कॉन्स्टेंट सी, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। अब टी हमने माना था कॉस एक्स को, तो वापस कॉस एक्स पुट कर देते हैं हम, तो ये बन गया minus cos to the power five x divide by five, क्योंकि t to the power five है तो कॉस एक्स की पावर भी फाइव होगी और माइनस साइन भी है। फिर माइनस माइनस ये प्लस बन जाएगा, तो ये आएगा two times cos cube x divide by three, और फिर माइनस टी है तो ये बन गया माइनस ऑफ कॉस एक्स और प्लस में होगा कॉन्स्टेंट सी। तो ये आ गया हमारे पास, ठीक है। तो अगर जो हमारे पास एक इंटीग्रल गिवन था क्वेश्चन में वो था minus cos to the power five x divide by five plus a cos cube x और प्लस में था b cos x plus c, ठीक है। तो अगर हम ए और बी की वैल्यूज कंपेयर करें इस इक्वेशन से, तो ए तो आ रहा है हमारे पास टू अपॉन थ्री के इक्वल, ए आ रहा है टू अपॉन थ्री और बी आ रहा है माइनस वन के इक्वल, ठीक है, बी माइनस वन आ रहा है। तो ए प्लस बी कितना बन जाएगा, ए प्लस बी आएगा हमारे पास two upon three minus one, यानी ये आ जाएगा माइनस वन अपॉन थ्री के इक्वल। तो ए प्लस बी आ गया हमारे पास माइनस वन अपॉन थ्री, ये हमारा आंसर होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।